मुख्तार अंसारी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। कोर्ट से मुख्तार अंसारी को सजा होने के बाद अब बाराबंकी में फर्जी एंबुलेंस मामले में सख्ती बढ़ने लगी है। तीन मई को एमपी एमएलए कोर्ट में गैंगस्टर के मामले में माफिया मुख्तार अंसारी की पेशी है। इसी दौरान बाराबंकी पुलिस मुख्तार अंसारी गिरोह के शातिर अपराधी मोहम्मद सुहैब मुजाहिद की मऊ जिले में स्थित करीब डेढ़ करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क करने की तैयारी की योजना बना रही है। इसे लेकर जिला अधिकारी अविनाश कुमार ने आदेश दे दिया है। अप्रैल 2021 में बाराबंकी एआरटीओ द्वारा फर्जी कागजों से एंबुलेंस पंजीकरण कराने के मामले में जिले की नगर कोतवाली में मुकदमा दर्ज कराया गया था। इस मामले में मुख्तार अंसारी के साथ मऊ जिले के ही घोसी थाना क्षेत्र के मिर्जापुर निवासी मोहम्मद सुहैब मुजाहिद का नाम भी सामने आया था। सुहैब का नाम सामने आने के बाद इस पर भी गैंगस्टर लगाया गया है। बाराबंकी पुलिस प्रशासन अब मोहम्मद सुहैब मुजाहिद की मऊ जिले में स्थित करीब डेढ़ करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क करेगी।
मुख्तार अंसारी सहित उसके 11 सदस्यों के विरुद्ध थाना कोतवाली पर क्राइम नंबर तीन सौ उनहत्तर बटे इक्कीस, चार सौ सड़सठ, अड़सठ और इकहत्तर का अभियोग पंजीकृत हुआ था। <clears throat> विवेचना के क्रम पे 2022 में वहीं पे गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई की गई थी, जिसकी विवेचना इंस्पेक्टर देवा द्वारा की जा रही थी। लगातार इस गैंग से जुड़ी हुई अपराध से अर्जित संपत्तियों को चिन्हित करके और जब्तीकरण की कार्रवाई प्रचलित थी। उसी क्रम में मोहम्मद सुहैल मुजाहिद की डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी मऊ में जानकारी मिली, जिसे जाके चिन्हित करके उसकी रिपोर्ट दी गई थी डीएम साहब को। उनके स्तर से इसके जब्तीकरण के आदेश दिए गए हैं और ये कार्रवाई चिन्हांकन की और जब्तीकरण की आगे भी प्रचलित रहेगी।
दरअसल बाराबंकी जिले में संजीवनी हॉस्पिटल के नाम से आपराधिक षड्यंत्र कर आरटीओ कार्यालय से एक एंबुलेंस पंजीकृत करवाया गया था। इसी एंबुलेंस से मुख्तार अंसारी को पंजाब के रोपड़ जेल से उत्तर प्रदेश पेशी पर लाया गया था। जब जांच हुई तो पता चला कि इस एंबुलेंस से मुख्तार अंसारी को सुविधा दी जा रही थी, जिस पर बाराबंकी पुलिस ने सात सीएलए एक्ट सहित विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। विवेचना के बाद सामने आए बारह लोगों को नामजद किया गया है। इनमें से एक मोहम्मद सुहैब मुजाहिद मुख्तार अंसारी गैंग का सक्रिय सदस्य है, जिसकी एक करोड़ से अधिक की अचल संपत्ति अब बाराबंकी प्रशासन कुर्क करेगा। दरअसल ये प्रकरण पंजाब के रोपड़ जेल में पेशी के दौरान बाराबंकी नंबर की एंबुलेंस सामने आने के बाद आया था। ये प्रकरण आने के बाद अप्रैल 2021 में बाराबंकी एआरटीओ द्वारा फर्जी कागजों से एंबुलेंस पंजीकरण कराने के मामले में जिले की नगर कोतवाली में मुकदमा दर्ज कराया था। जांच के बाद बाराबंकी पुलिस ने मुख्तार अंसारी, श्याम संजीवनी अस्पताल के संचालक डॉक्टर अलका राय के भाई सहित 12 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के बाद इन पर गैंगस्टर एक्ट का मामला दर्ज किया गया था। इस मामले में मऊ जिले के ही घोसी थाना क्षेत्र के मिर्जापुर निवासी मोहम्मद सुहैब मुजाहिद का नाम भी सामने आया था। सुहैब का नाम सामने आने के बाद इस पर भी गैंगस्टर एक्ट लगाया गया है। बाराबंकी पुलिस प्रशासन अब मोहम्मद सुहैब मुजाहिद की मऊ जिले में स्थित करीब डेढ़ करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क करेगा। एसपी दिनेश कुमार सिंह ने बताया कि मऊ जिले के कस्बा खास मलिक टोला में सुहैब ने 60 लाख रुपए की जमीन खरीदकर वर्ष 2022 तक जमीन पर करीब 80 लाख रुपए के मकान आदि का निर्माण कराया।
अब इस संपत्ति को कुर्क किया जाएगा। गिरोह के बाकी सदस्यों की संपत्ति के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अब बाराबंकी पुलिस कभी भी मऊ जाकर ये कार्रवाई कर सकती है। Punjab Kesari टीवी के लिए बाराबंकी से अर्जुन सिंह की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।